आप सभी को आपका स्वागत है मेरे चैनल Durga Tarot में और मैं हूं आपकी टैरो रीडर वैशाली शर्मा। देखते हैं कि आज का क्या संदेश है आपके लिए। तो देखते हैं कि महादेव का आपके लिए क्या संदेश है। तो यहाँ पे पहले तो कार्ड आए हैं the muse of inspiration and joy. तो और देखते हैं थोड़े से हम कार्ड्स और ले लें, टैरो कार्ड। तो महादेव यहाँ पर ये कहना चाहते हैं कि देखिए लाइफ में आपको ये समझना है, आगे बढ़ना और परफेक्शनिज्म से काम करना बहुत ज़रूरी है। या मुझे ऐसा लगता है आप ऐसी सोसाइटी में रहते हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा रूल्स और हमेशा ये देखा जाता है कि ये सही तरीका है, वो सही तरीका है, ऐसे करना चाहिए, वैसे नहीं करना चाहिए। या आपके घर में भी बहुत ज़्यादा हर चीज़, छोटी-छोटी चीज़ को बहुत रोक टोक करके एकदम परफेक्शनिस्ट से काम करना पड़ता है, है ना। या फिर ऐसा है आप बहुत ज़्यादा हायर सोसाइटी के लोग हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा शो ऑफ में या ये बहुत बातों को ध्यान दिया जाता है कि लोग आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, या लोगों को आप हमेशा बेस्ट और पर्टिकुलर ही दिखने चाहिए, हमेशा परफेक्ट दिखने चाहिए, हमेशा सही सही दिखने चाहिए, है ना। तो महादेव आपसे ये कह रहे हैं कि देखिए पहली बात तो अगर आप ऐसी सोसाइटी में कहीं आपका अगर जन्म हुआ है तो देखिए ये भी आपका ही कर्मा है। सबसे पहली बात तो आपको इन सब चीज़ों के लिए ग्रेटफुल रहना होगा कि अगर आप किसी भी बात को लेकर, ये सारे बर्डन को लेकर अगर आप फ्रस्ट्रेटेड रहते हैं तो ये फ्रस्ट्रेशन वाली बात नहीं है। महादेव ये कह रहे हैं कि आपको पहले ये देखना होगा कि इसके साथ-साथ आपकी लाइफ में कितने ब्लेसिंग्स हैं। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं, रिसोर्सेज हैं, ऐसी बहुत सारी सुविधाएं हैं जो शायद दूसरे लोगों के पास नहीं है, जो आपको इस लाइफ से मिला है, है ना। तो पहले तो आप ये डिफरेंस देखिए कि आप में और दूसरे लोगों में क्या डिफरेंस है, दूसरों की लाइफ में और आपकी लाइफ में क्या डिफरेंस है, है ना। और इसके साथ-साथ आपको ये भी समझना है कि देखो आ, हर सोसाइटी का एक लाइफस्टाइल होता है, हाँ होता है, पर इसका मतलब ये भी नहीं है कि आप अपना जो अंदर का एक जो बच्चा वाला नेचर है ना, जॉयफुल नेचर है, उसको टोटली भूल जाए, है ना। क्योंकि यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि आप बाहर से तो भले ही बहुत ज़्यादा खुश हैं या लोगों को दिखाने के लिए जो भी करना होता है करते हैं बाकायदा, लेकिन आप अंदर से खुश नहीं हैं। अंदर से आपको ऐसा लग रहा है कि आप यहाँ से बस भाग निकलें, है ना। और आप अपने आप को फ्री होना चाहते हैं और आप ऐसी लाइफ चाहते हैं, बड़ी सिंपल लाइफ जहाँ पर ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी ना हो और छोटी-छोटी चीज़ों में खुशियाँ हो, है ना, छोटी-छोटी चीज़ की वैल्यू हो। क्योंकि यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि आपकी जो एक फैमिली है या और पास का जो डायनामिक है, वहाँ पर आपको इतना ज़्यादा एप्रिसिएशन नहीं मिलता है, है ना? एप्रिसिएशन नहीं मिल पा रहा है। आप कितना भी कर लें, आपको क्या है एक तरीके से निगलेक्ट कर दिया जाता है या आपका जो पोटेंशियल है उसको हमेशा कम ही माना जाता है, या आप ऐसा कहते हैं ना कि ये माना, आप मतलब अपने आप को प्रूव नहीं कर पा रहे हैं। और देखो यहाँ पे मैं देख सकती हूँ कि आप बस ये चाहते हैं कि आपके जो और पास के लोग हैं, जो आपकी फैमिली है या जो आपके करीबी हैं, कोई ऐसे लोग हैं यहाँ पे ऐसा लगता है कि कुछ दो तीन लोग बड़े इंपॉर्टेंट है आपकी लाइफ में और आप चाहते हैं कि ये लोग आपकी खुशियों में शामिल हों, है ना, कि आपके आपके सुख में सुखी हों, आपकी वैसे इनसे ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं है। तो यहाँ पे महादेव ये कह रहे हैं कि आपको ये अब देखना है, समझना है कि आपको बिल्कुल एक छोटे बच्चे की तरह रहना है। हाँ ठीक है, आपको अपने अपनों से एक्सपेक्टेशन होना चाहिए, अपनों से ही इंसान प्यार की उम्मीद रखता है, लेकिन उसके साथ साथ आपको ये भी देखना है कि अगर चीज़ें आपके अनुकूल नहीं हो रही हैं, अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको अपनी खुशियों को छुपाना पड़ता है, लोगों को अपनी फीलिंग्स को छुपाना पड़ता है, या अपनी जो बातें हैं, अपने जो लाइफ की कुछ एक्सपीरियंसेस हैं आपको छुपाना पड़ रहा है, या अप, आपके अपने ही आपके अगेंस्ट जा रहे हैं, या आपकी खुशी में खुशी खुश नहीं हो रहे हैं, तो फिर भी आपको ये है इन सब बातों से खुद दुखी नहीं होना है। क्योंकि देखिए आपकी जो सफलता है और जो खुशियाँ हैं वो इन लोगों पर डिपेंड नहीं करती हैं। तो ये आपको बहुत ज़्यादा डीप लेसन यहाँ पे लर्न करने की ज़रूरत है। और वो ये है कि देखिए आप, आपको अगर ऐसा लग रहा है कि आप अपनी बातें या अपनी जो भी सक्सेस है या पॉजिटिविटी है वो आप शेयर नहीं कर सकते, तो इट्स ओके, आप शेयर ना करें। लेकिन आपको ये समझना है कि बाहर की जो लोगों की प्रतिक्रिया है उसका असर आप अपनी इंडिविजुअलिटी पर ना पड़ने दें। अपने एक जो आपका माइंडसेट है, जो आपकी पर्सनैलिटी है, उसको आप यूँ ही पॉजिटिव बरकरार रखें और अपनी अपनी खुशी को बरकरार रखें। अपने जो अंदर का जो इनर चाइल्ड है, जो आपकी अंदरूनी खुशी है, जॉय है, उसको ख़त्म मत होने दीजिए, है ना। जो आपकी हैप्पीनेस है उसको ख़त्म मत होने दीजिए, चाहे भले ही आपके और पास कोई कितने भी आपको अकेला कर दें या आपके ऊपर कितना भी अटैक हो या आपकी हँसी बनाई जाए या ऐसा लगता है आपके और पास के लोग मतलब आपका जो भी किया हुआ है, जो भी हर चीज़ है उसको वो हमेशा मॉक करते हैं या हमेशा ये दिखाने की कोशिश करते हैं कि आपका काम बहुत छोटा है या आपके जो कैपेबिलिटीज़ है वो वो बहुत ही ज़्यादा एक तुच्छ है है ना? और इसके साथ साथ क्या है यहाँ पे मैं देख सकती हूँ, फिर भी फिर भी आप क्या है कोशिश करते हैं कि जितना ज़्यादा अपने आप को पॉजिटिव रख सकें, पॉजिटिव रखते हैं। आप ज़्यादा इन लोगों की बातों में नहीं आते। तो यही एनर्जी आपको बरकरार रखनी है, क्योंकि देखिए यहाँ पे अगर आप इस एनर्जी में रहे, जॉयफुल एनर्जी में रहे, अगर आप भले ही अकेले हैं, अकेले अगर आपके पास कोई आपकी सफलता में खुश होने वाला नहीं भी है और लोग आपके और पास आपको क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं या रोकने की कोशिश कर रहे हैं, अगर फिर भी जो इंसान अपना ये जॉयफुल और एक खुश मिजाजी जो एक उसका नेचर होता है, अगर वो कंटिन्यू रखता है तो आप देखेंगे कि अपने लिए आप कितनी सारी ब्लेसिंग्स मैनिफेस्ट कर सकते हैं। क्योंकि यूनिवर्स जो है, परमात्मा परमात्मा भी है, वो भी आपकी खुशी को देखकर एक वाइब्रेशंस होती हैं, है ना, कि हाँ आप देखो मायूस रहने से कुछ नहीं होगा, आप कितना दुखी रह लेंगे, कितना डर डर के रहेंगे, है ना, और कब तक डर के रहेंगे। क्योंकि आपको यहाँ पे ये भी जानना है कि लाइफ तो आगे बढ़ेगी ही, चाहे भले ही कोई आपका सपोर्ट करे या ना करे, चाहे कोई आपको अप्रिशिएट करे या दुख करे, है ना, दुखी दे दे, लेकिन फिर भी आपको ये जानना है लाइफ आगे बढ़ती रहेगी, समय निकलता रहेगा, है ना। तो अगर ये समय का और लाइफ को आप वैल्यू करके अगर आप अपने आप को एक इस जो लिमिटेड आपकी लाइफ है, अगर आप इसकी वैल्यू करेंगे कि हाँ ये मुझे वेस्ट नहीं करनी है, ये लाइफ में मुझे खुश रहना है, आगे बढ़ना है, अच्छा करना है और अपने साथ भी अच्छा करना है, दूसरों के साथ भी अच्छा करना है, तो आप देखेंगे कि जो ऐसी सिचुएशंस है ना जो शायद आपको ख़तरा लगती हैं या आपको ऐसा लगता है कि आपके अंदर वो काबिलियत नहीं है, तो आपकी जो जो पावर है ना, स्ट्रेंथ है, वो भी आप देखेंगे कि डबल हो जाएगी। और जो आपकी ऐसी सिचुएशंस हैं, ऐसे लोग हैं जो शायद आपकी आपको रोकना चाहते हैं, वो भी आपको एक तरह से सपोर्ट करने लगेंगे और आपका एक हाईलाइट बन जाएंगे, है ना। और जो आप अपनी जो एक दुनिया है उसको बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। तो आपको बस यही समझना है कि देखो आपको एक अच्छा इंसान बन के चलना है, क्योंकि दे लाइफ में जो काम आएगा वो इनर ब्यूटी ही काम आता है। इनर ब्यूटी का मतलब यहाँ पे सीधा यही है कि आप एक सिचुएशन को किस नज़रिए से देखते हैं और कैसे आप एक बहुत ही ज़्यादा वाइज और जो कहते हैं ना समझदार इंसान हैं। जो समझदार इंसान होगा वो हमेशा समझदारी वाले डिसीजन लेता है और हमेशा वो खुश रहता है, क्योंकि उसको अपनी समझदारी पर विश्वास होता है, अपने अंदर की सच्चाई पर और अंदर की अच्छाई पर विश्वास होता है। उसको पता होता है कि कि मैंने अच्छा किया है तो मेरे साथ भी अच्छा होगा और मेरे कर्मों का फल भी अच्छा ही होगा। तो यही महादेव आपसे चाहते हैं कि आप कोई भी मायूसी को या कोई भी ऐसे जो स्ट्रिक्ट रूल्स हैं इनको अपने ऊपर हावी ना होने दें।
क्योंकि यहाँ पे आपको ये देखना है कि जो ज़रूरी होता है करना वो तो देखो करना ही पड़ता है लाइफ में। अगर आप देखो चार लोगों के साथ रहते हैं तो अगर आपको जो जो आपकी ड्यूटीज़ हैं या जो ज़िम्मेदारियां हैं या सबके साथ तालमेल बिठाकर चलना है वो तो चलना ही पड़ता है, लेकिन उसके साथ साथ आप अपनी अच्छाई नहीं छोड़ सकते, आप अपनी हैप्पीनेस नहीं छोड़ सकते, है ना। तो वो भी आपको ध्यान रखना है कि आपको अपने अंदर की जो अंदर अपने अंदर कोई भी नेगेटिव फीलिंग को नहीं स्टोर होने देना है, कोई भी फ्रस्ट्रेशन को स्टोर होने नहीं देना है। तो आप खुश रहिए और खुशी के साथ अपना काम करिए, खुशी के साथ अपना जो भी जिम्मेदारियां हैं उनको पूरी करिए और लाइफ को आगे बढ़ाइए। यही महादेव का आपके लिए संदेश है। अगर आप Personal tarot Reading चाहते हैं, हवन सर्विसेज लेना चाहते हैं तो आप संपर्क कर सकते हैं। और सावन महाहवन चल रहे हैं 22 जुलाई से 19 August तक, तो इन दिनों महादेव के बहुत हवन हो रहे हैं, तो आप अपने लिए बुकिंग ले सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं मिलूंगी नेक्स्ट रीडिंग में।